नमस्कार में सी लू आप देख रहे हैं मिटी रूम कर इस्टी टुटे स्रीज इस वीडियो में मैं बताऊंगा 4 अक्टोबर को आज तक हुए अर्थिहासिक इवेंट तो चलिए शूरू करते हैं पर शूरू करने से पहले बता दो 4 अक्टोबर को उपार्ड आनिमल डे के नामबर्म अब्जर्व किया जाता है स्टार्ट करते हैं कुछ फेमस जन्मों से 1857 स्याम जी क्रिष्ण बर्मा एक फ्रीडम फाइटर थे फ्रीडम फाइटर होने के साथ ही ओ एक लॉयर और जॉर्नालिस्ट भी थे 1884 रामचंद्र शुकला एक हिस्टोरियन थे जिनका स्पेस्यालाइजेशन हिंदी लिटर्चर के उपर था अज राइटर उनका किताब हिंदी साहित्य का इतिहास सबसे उन्दा माना जाता है उनका जन उत्तर प्रदेश में हुआ था 1952 सेलेंद्र सिंग इंडियन प्लेबैक सिंगर और आक्टर थे में सायर तो नहीं तेरी रब ने बना दी जोड़ी होगा तुमसे प्यारा कौन उनके कुछ फेमस गाने है जो आज भी कई लिसनर के प्लेलिस्ट में सामिल है 1952 श्रिपद नायक एक फॉल इडिशियन है जो की बीजेपी पार्टी को विलन करते हैं उनका जन्म गवा में हुआ था अभी ओ आयरुवेदा योगा और नेचुरोफाथी का यूनियन मिनिस्टर है 1980 स्विता तिवारी वो एक इंडियन फिल्म और टीवी आक्टर्स हैं उनको सबसे ज़्यादा कोसटी जिन्दगी के लिए जाना जाता है 1997 एरिशब पर्ण साइद इनको सब जानते होंगे इनका जन्म उत्तरा करने हुआ था ये आज भारतिये क्रिकेट टीम के एक जाने माने बैट्समेन है आईए बात करते हैं अभी कुछ फेमस डेट्स के बारे में 1980 एसके ओजा ओए एक फिल्म डिरेक्टर थे आधी रात और उपासना उनके गोश फेमस डिरेक्टर्ड मूवीज है 1989 राम चंद्रपुरूसतम ओएक मराथी म्यूजिक डिरेक्टर, सिंगर और स्टेज आक्टर थे 2009 बसा प्रेम अनन्द ओ एक संसेवादी तर्कवादी डीबंकर थे और रूरल एरिया में रिलिजन के नाम पर चल रही स्काम्स के एगेंस्ट आवार्ने स्प्रेड करते थे उनका जन केरला में हुआ था अब कुछ लेमस इवेंट्स 1977 प्रिब्येस वीडियो में बताया था कि इंदरागांधी को थर्ड अक्टोबर को करप्शन के चार्जस में आरेश किया गया था और ड्रामार्टिकली चिर्फ एक दिन बाद 4 अक्टोबर 1977 में जाज ने उन्हें विदाट एन्य कंडिशन रि पुर्षी तक ले गई बोनोस में आज एक इंटरनेशनल इवेंट 1957 इसे दिन USSR स्पेस में स्पुत्निक वान को लॉंज किया था यह दुनिया का पहला म्यान मेर अर्थ सेटलाइट था और इसके साथ ही कोल्ड वार के टाइम पर USA और USSR के बीज पेस रेस शुरू हुआ था इस सीरीज की कमिंग वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को पुरा देखने के लिए धन्यवाद